कि start करते हैं प्लेसंटा के बाद में फिरीलाजीशिय讲 सबना कि इप्लस कर रहा है अ ila जकालिका ज्यश्री तरह सो मतलब क्या होता है और अलग अलग और ड्रतुव में किस थरीका ब्लाजन वहता है या किसी अइसी और मैं में में बात करते हैं तो उनके अंदर किसे प्रेसेंटा है तो प्रेसेंटा है क्या एक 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 नेकल है और पिजिलोजिकल करेक्षिन है कि बिट्मी में मैंटर्नल पार्ट और फिटल पार्ट के बीच में प्लसेंटा एक कनेक्शन्स होता है क्या सकते रिंग के तरह काम करता है जो कि अलग अलग फंक्शन को सब्सक्राइब कि सबोस कर लिच्छे हैं कि कि यह फिटल पार्ट है और इस फिटल पार्ट से क्रोनिक विलाई जो है वह एंडुमेट्रियम वाल तक कि यह एंडुमेट्रियम वाल है एंडुमेट्रियम की वाल है यह क्रोनिक विलाई है उसके स्ट्रक्च्छल पाने जाता हो जो कि सो कवर किया रहता है पुली फिल्टस पार्ट को तो कहते हैं डैसीड्यू है क्रां ज्रेसों पर बिल्ट्रस को कवर किया हुआ एक स्ट्च्च्छा इसको महर बזה क्या ए डेसीड्यूर्ट तो जहां बच जाती उसको कहते हैं यसे यह स्ट्रक्च्च्छर जो है गहां पह olho जा रहा है और यह जिसे कहते हैं कि देशी है कि दूर नाम यहां सकना जरूर नहीं है और यह कनेक्शन होता है इसके किसके बीच के बात कर रहे हैं कि अभूर कि मात जो मैं कि पर रहे चलिए और अधरो कि आज़ाने जो कर दो अधिक्शन और पाइधा है इसको जो कहते हैं अम्भाव के सचे पहां डिकल्त काई कि यह विख रिख और यह वह बिकार्ड कंड बढुब कि यह कुछ बीच में प्लेसंटा का कुछ बहुत ही इंप्वार्टिंट फंक्शन में से पहला फंक्शन है रेस्पिरिटरी कि गैसियस एक्सचेंज यानि फिल्टर्स को गैसियस एक्सचेंज करने में प्लेसंटा मदद कि दूसरा कि फॉर्मूंस कि प्रोजिस्ट्रों निकलता है यह सब जानता है कि एस्ट्रोजेन भी सब जानते हैं एक निया जो में मिल रहा है उसे इंगे यूमन क्रोवनिक गोनेटोपेल क्रोवनिक सब्सक्राइब लेकिन पहले हप्ते से प्रेंटा पनना स्टार्ट जाता है पहली हफते के बाद प्रेडा नियूज पगरता जैसे जो टेस्टिंग्ट होती है अच्छिव टेस्ट के तेस्ट करते हैं उन्होंन क्रोनिक वह यूरीन होता है उस यूरीन के जरीह यह हर्मून निकलता है यह रहा है कि प्लेसेंटा का फॉर्मेशन बता रहा है कि बनके इंप्लांटिशन हो चुका है यहां से हम लिए लोग सकता है उसी तरीके से लिए टेट्राटोजन लेकिन हो जाते हैं इसे इन दोनों को एक्सेप्शन केस में लेका चलते हैं जनरली यह बैरियर होता है प्यासिथ इम्यूनिटी प्रवाइड करता है नाट्रोजन को लिएश को लिएब करता है अगर कुछ और इंपॉटेंट बात करें तो पैसिव इम्यूनिटी बच्चे को पैसिव इम्यूनिटी प्रवाइड करना और नाइट्रोजन प्रवाइड को रिमूव करना है यह कुछ फंक्शन होते हैं प्लसेंटा के प्लसेंटा के प्लसेंटा के चुम्यून का से करना प्रोजिस्ट्रों रिजस्ट्रों हम प्लसेंटा करता है और नाइट्रोजनस वेस्ट को बॉड़ी से रिमूव करता है बात करते हैं टाइप्स ऑप्लसेंटा के यानि कितने टाइप के प्लसेंटा होते हैं तो टाइप्स ऑफ प्लसेंटा में जो टाइप होते हूँ उसमें पहल लोता है drops thriller एंडो ईंडर प्लसेंटा के बीच की जो भी होती है उसके ब्यसिश में प्ता कर रहे हैं टाइप्स ऑप्लसेंटा तो types of placenta हम यहां के दूरी में जितने साए tissue हैं यानि on the basis of histology हम किसके बात कर रहे हैं on the basis of histology histology मतलब tissue के basis पर बात करें तो कितने type के placenta होते हैं तो हमने कहा कि यह maternal blood vessels हैं और यह fetal blood vessels हैं fetal blood vessels के बाद कुछ हमें connective tissue मिलेंगे फिर उसके बाद chronic villay मिलेगा यह fetal है हमें फिर कुछ connective tissue मिल रहे हैं और उसके बाद हमें chronic villay मिलना है खिक उसी तरीके से यहां पर आते हैं तो यहां पर भी कुछ connective tissue हमें मिल रहे हैं connective tissue muscles वकर और उसके बाद हमें हमें endometrium की wall मिल रही है तो एक layer, दो layer, तीन layer, चार layer, पांच, ले छे यह हमारी maternal blood vessels माल लेते हैं यह connective tissue माल लेते हैं, यह endometrium की wall है, यह chronic विलाई है, यह connective tissue फेर्ट से हैं, फेटल साइट से हैं, और यह फेटल blood vessels हैं, तो यहां से यहां लगबाद छे layer से हैं, तो छे layer अगर होगी, तो हम उसको उस ताइब के प्लेसेंटा को कहेंगे, इपी फील्यों को यहां यहां य तो six layer वाला, लेकिन, जैसे जैसे हम थोड़ा advance होते जाएंगे, layer कम होती जाएं, chronic विलाई मान लिजिए, अगर आपकी separate हो रही है, degenerate हो रही है, तो पांच layer हो जाएगी, एक layer गयाब हो जाएगी, तो हो जाएगा, sin decimocorial पांच layer पे, फिर उसके बाद endometrium गयाब होने गया, hemocorial, अब ये और ये एकदम पास में आगे, बीच में काफी कुछ नहीं है, सब तीन layer है, एक ये, कुछ सारे tissues हैं, और ये, तो तीन layer का होगा, ये होगा है, hemocorial, और ये hemocorial ही जो होता है, वो human being में पाए जाता है, ये बहुत important question है, neat के level पे, what type of placenta is present on the basis of histology in the human being, त हम लोग कई basis पर पढ़ेंगे, तब हमें exactly पता चलेगा है, कि exactly किस type का placenta human being चंदर पाए जाता है, दूसरा तरीका समझते हैं, placenta कितने type का होता है, यानि अब हम बात करने वाले है, types of placenta on the basis of layer, यानि एक placenta बनाने को कितनी सारी layer मिल रही है, उसी को हम कहते हैं, कि types of placenta on the basis सब्सेंदा layer, सबसे पहला जो होता है उसको हम कहते है york sick placenta, जिसके अंदर york की मातरा जादा होती, तो york sick और koryons, koryon का पार्ट हमेशा रहेगा, koryon हमेशा placenta का एक पार्ट ज़रूर रहेगा, तो york sick और koryon मिल के अगर बनाता है placenta को, तो उसको हम कहते है, york sick placenta example marsupials जो मार्सुपील्स होते हैं उनके यह टाइब का प्लसेंटा पाए जाता है एलेंट्वाइक प्लसेंटा क्या होता है जहां एलेंट्वाइक और कोरियोन एक्सट्रा मेंब्रेन हैं बाहर की मेंब्रेन लेकिन कुछ और्गनिसम के अंदर एलेंट्वाइक और कोरियोन मिलके प बनता है तो उसमें human example हो जाएगा और सिर्फ कोरियों का प्लसेंटा यहां पर formation होगा तो हमने देखा कि types of placenta on the basis of layer में यॉक से placenta हो सकता है एलेंटर की placenta हो सकता है को योनिक placenta हो सकता है अब हम लोग अगले टाइप का placenta परता है यानि types of placenta जो कि depend говорить से यहांनि जब शिट इस बाढ़ी से इकस्पफल होता है उस समय प्लसेंटा है कि नहीं है उसके सिस्वे हम bet everyone in fact weased होता है तो तीन आप प्लसेंटा जागा पहले को कहते हैं डेक्षु दूएट प्लसेंटा यानि यानि जब बच्चा बहार निकल गया तो बच्चे के पास क्या कोई portion ऐसा है प्लसेंटा का जो अभी भी अटाच है या maternal पार्ट में क्या प्लसेंटा अभी भी बच्चा है अगर दोनों ही यानि maternal या फिटल दोनों ही पार्ट में कोई भी प्लसेंटा का पार्ट अब नहीं बचा है यानि पूरा एब्जॉब हो गया है female के body में और फिटल के body में तो ऐसे को हम कहते हैं deciduate placenta जिसमें decidual part and the fetal part यानि decidual मतलब हम बात कर रहें maternal part and fetal part दोनों ही पार्ट क्या हो चुका है लौस होचुका है नों deciduate placenta क्या होता है नौन का मतलब यह होता है कि जो maternal पार्ट रहेगा वो रुका रहेगा जनि maternal part जो होगा वो रिटेन होगा वह लास नहीं हुआ से लगा अगिर पार्ट का जो है वह dość सब्सक्राइबर में प्रसेंट एक भूझ करें के अधर mine दोनों साइड में loss हो गया है एक में बचा है एक में खतम हो गया है और दोनों में बच रहा है यानि deceduate non deceduate and contra deceduate placenta तीन टाइप के placenta हम लोपाए है types on the basis of types of the behavior of during the parturation यानि parturation के द्वारान जो behavior होगा उसके basis पर types of placenta में last part में चलते हैं यानि इसमें पढ़ना है types of placenta on the basis of the distribution of the विलाई विलाई की बात करते हैं अगर पूरे में diffused है placenta तो उसे हम कहते हैं diffused placenta पूरे तरफ है विलाई चारों तरफ से पाए जारी जोनरी कुछ band-like structure में पाए जा रहा है placenta तो उसे जोनरी placenta कहते हैं quartilidinary मतला होता है पैचेज में प्रेसेंटा प्रेसेंट है तो उसे quartilidinary कहते हैं metadiscoidal है disc-like हम जब हम लोग human being में पढ़ आया तो थो थो ने बताया था disc-like structure यानि metadiscoidal diskiber, diskretion and diskorder is circular disk है हम लूब में जो होती ही flat होती ही, इसमें क्या होती है circular disk है तो इन सारे basis में जो सबसे important question बनता है was ये बनता है कि human के अंदर जो placenta पाये जाता है वो किस tribe का होता है तो हम चारो पाँचो टाइप से पढ़के समझें क्या कि सबसे पहली चीज कि human का placenta hemo-chlorial होता है hemo-chlorial मैंने बताया कि तीन layer वाला होता है फिर मैंने कहा chronic यानि सिर्फ किसका बना होता है koreons का बना होता है nothing else फिर बताया मैंने decidue, decidue मतलब है कि lost हो जाएगा चाहे maternal part हो और चाहे fatal part हो दोनों lost होगा और फिर last मैं आता है metadiscordid यानि किस तरीकी का होता है disc light तो इस पूरे concept से हम लों ने किसके बारे पूरी पर स्टड़ी की है placenta के बारे में